नमस्कार दोस्तों, मैं डीएन मौर्य INSPIRED ACADEMY में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं पर्यावरण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि लगभग सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा सन 1986 में। सन 1986 में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा 5 जून। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया? इसका उत्तर है दोस्तों सन 2002 में। सन 2002 में जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जैव विविधता बायोडायवर्सिटी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कब और किसने किया? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा वाल्टर जी रोसेन ने सन 1986 में। किसने किया था दोस्तों? वाल्टर जी रोसेन ने। और कब किया था? सन 1986 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय भारत में कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय भारत में कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा चेन्नई में। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय चेन्नई में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक क्या है? अगला क्वेश्चन क्या है? रेड डाटा बुक क्या है? दोस्तों, इसका उत्तर है विलुप्त होने की कगार पर खड़ी संकटग्रस्त पौधों और पशुओं की सूची है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रेड डाटा बुक किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के द्वारा निकाली जाती है? रेड डाटा बुक किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के द्वारा निकाली जाती है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा IUCN, जिसका फुल फॉर्म है International Union for Conservation of Nature के द्वारा रेड डाटा बुक जो है इस संगठन के द्वारा निकाली जाती है। अगला क्वेश्चन है, IUCN का मुख्यालय कहाँ है? IUCN का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों, इसका उत्तर है ग्लैंड, स्विट्जरलैंड में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक को पहली बार कब प्रदर्शित किया गया? रेड डाटा बुक को पहली बार कब प्रदर्शित किया गया? तो दोस्तों इसका उत्तर है सन उन्नीस सौ छाछठ में। रेड डाटा बुक जो है पहली बार सन उन्नीस सौ छाछठ में प्रदर्शित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक में संकटापन्न जीवों को किस रंग से दर्शाया गया है? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा पिंक। रेड डाटा बुक में संकटापन्न जीवों को पिंक रंग से दर्शाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा कौन से दशक को जैव विविधता दशक घोषित किया गया? संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन से दशक को जैव विविधता दशक घोषित किया गया? तो दोस्तों सन 2011 से सन 2020 तक के दशक को जैव विविधता दशक घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामसर संधि किससे संबंधित है? तो दोस्तों रामसर संधि आर्द्र भूमियों के संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया जाता है? विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों दो फरवरी को विश्व आर्द्र दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? इसका उत्तर है 22 मार्च। दोस्तों 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा 22 अप्रैल। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा 22 मई। 22 मई को विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? इसको तो लगभग सभी लोग जानते होंगे। पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका उत्तर है 8 मई। 8 मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है।
विश्व वन वन्य प्राणी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन्य प्राणी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका उत्तर है छः अक्टूबर। छः अक्टूबर को विश्व वन्य प्राणी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विश्व की कितनी प्रतिशत जैव विविधता है? तो दोस्तों इसका उत्तर है सात से आठ प्रतिशत। भारत में विश्व की सात से आठ प्रतिशत जैव विविधता है। राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? इसका उत्तर है दोस्तों पोर्ट ब्लेयर में। पोर्ट ब्लेयर में राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति अनुसंधान केंद्र स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को। इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो दोस्तों इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम किसने किया? अर्नेस्ट हैकल ने। किसने किया? अर्नेस्ट हैकल ने। इकोसिस्टम सर्व शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो दोस्तों इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग एजी टांसले ने किया। किसने किया? एजी टांसले ने। बायोस्फीयर रिजर्व का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? इसका उत्तर है दोस्तों एडवर्ड सुएस ने। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? दोस्तों भारत में प्रोजेक्ट टाइगर सन 1973 में शुरू किया गया। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर सन 1973 में शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? दोस्तों इसका उत्तर होगा नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जो कि उत्तराखंड में है। इसकी स्थापना सन 1921 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राजीव गांधी नेशनल पार्क कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों राजीव गांधी नेशनल पार्क कर्नाटक में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरहोल राष्ट्रीय पार्क जो कि कर्नाटक में है को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, इसको राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल में स्थित पेरियार अभ्यारण्य किस लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों, केरल में स्थित पेरियार अभ्यारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा man and biosphere programme M A B क्या है एवं इसकी शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों, यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य लोगों एवं उनके पर्यावरण के मध्य संबंधों में सुधार है। इसकी शुरुआत सन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इकहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क, ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है, कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा हिमाचल प्रदेश में। ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा लोकटक झील। लोकटक झील भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है जो कि मणिपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर होगा उत्तराखंड में। नंदा देवी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र उत्तराखंड में स्थित है। शीत मरुस्थल कोल्ड डिजर्ट जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा हिमाचल प्रदेश। शीत मरुस्थल जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत में हाथी परियोजना कब शुरू की गई? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हाथी परियोजना कब शुरू की गई? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा सन उन्नीस सौ बानवे में। उन्नीस सौ बानवे में हाथी परियोजना शुरू की गई। जंगली गधों का अभ्यारण्य भारत में कहाँ स्थित है? जंगली गधों का अभ्यारण्य भारत में कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा गुजरात राज्य के कच्छ में स्थित है। जंगली गधों का अभ्यारण्य गुजरात राज्य के कच्छ में स्थित है, जो कि लगभग पाँच हज़ार किलोमीटर में फैला हुआ है। यह भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, जिसकी स्थापना सन उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सींग वाला गैंडा भारत के किन राज्यों में पाया जाता है? एक सींग वाला गैंडा भारत के किन राज्यों में पाया जाता है? तो दोस्तों, एक सींग वाला गैंडा पश्चिम बंगाल एवं असम में पाया जाता है। गिर के शेरों को रखे जाने हेतु किस राष्ट्रीय पार्क अभ्यारण्य, पार्क या अभ्यारण्य का चयन किया गया है? गिर के शेरों को रखे जाने हेतु किस राष्ट्रीय पार्क या अभ्यारण्य का चयन किया गया है? दोस्तों, इसका उत्तर होगा श्योपुर, मध्य प्रदेश जिले में पालपुर कूनो नामक वन्यजीव अभ्यारण्य का चयन किया गया, जो कि मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? रोहिला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा राजस्थान में स्थित मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान भारतीय सारंग के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में वन्यजीव अभ्यारण्य हैं? तो दोस्तों, भारत के मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट है, कौन सा राज्य साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास है? कौन सा राज्य साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास है? तो दोस्तों, इसका उत्तर होगा राजस्थान। तो दोस्तों, इसी प्रश्न के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर जो कोई वीडियो से संबंधित सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तों।